किसी की बिपत्ति की ताकत नहें कि हमारी शंपत्ति और सुप पराँच पहुचा सके पर यह तभी जब आपका अखंड इश्मरण चल रहा है अखंड इश्मरण के लिए वाचोवेगं मनशहा कुरोधेवेगं हिन्शावेग मुदरोपस्थवेगं एतान वेगान सहतेयस्त विद्वान निंदाच्या सहरदयम नूपहन्याद जो विद्वान उपाशक वाणी का वेग मन का वेग क्रोध का वेग हिन्शा का वेग भूख का वेग और जनेंद्री जनित मैथुन का वेग जो शेह जाता है वही महात्मा निरंतर भजन कर सकता है वही उपाशक निरंतर भजन कर सकता है नहीं यही वेग आकर उसके भजन में अंतराय पैदा कर देते हैं यह वेग वाणी का, मन का, कुरुद का, हिंसा का, उदर का, उपस्थ का यदि आप नहीं सैन करते तो ये आपके भजन में बाधा डाल देंगे निरंतर भजन नहीं होने देंगे दूश्रा निरंतर भजन करने में जो प्रभु कह रहे हैं आसीत मत्परा मेरे प्रायण होकर भजन करो अब इन वेगों से बचकर क्यों भजन में चलता है तो उसके अंदर एक बात आने लगती है मैं अच्छा भजनानंदी हूँ जहां ये बात आही तहां वो दूसरों जो वैश्णों है महत्माजन है वो टीका टिपनी करने लगता है उनकी ये होता है अपने में स्ट्रेष्ट भावाने पर दूसरे शादकों की वैश्णों की महापुरुशों की महत्जनों की उटीका टिपनी करने लगता है ऐसा क्यों ऐसा ऐसा क्यों ऐसा ये आपके भजन कोई रोक देगा निरंतर भजन चलने की तो बात जने तो जन से ही भिमुक कर देगी ये बृति ये च्छै बाते संतों की प्रति नहीं करनी चाहिए वो वेग सहो और ये बात भूल कर अपनी वानी पे न लाओ बास निरूपन किशी भी संत महात्मा वैश्णों के विशे में ऐसा कहना ये तो महलों में रहते हैं या ये तो गाओं में रहते हैं इनको तो गंगा किनारे या इस मसान में कहीं खंडैर में रहना चाहिए बाबा जी है ऐसे वैसे वास निरूपन करना तभी जब आहम जागरत होता है तो शंतों के प्रतिका टिपनी शुरूँ हो जाती है वास निरूपन किशी भी विशंत महत्मा वैश्णों के प्रति उसके वास के विशे में बोलना दूश्रा ग्यान निरूपन किशी शंत वैश्णों के प्रतिय ऐसा ये पढ़े लिखे तो है नहीं सास्त्रों का इनको ग्यान तो है नहीं बेश बना लिया बस पेट भरन पोशन के लिए घूम रहे कोई इनको ग्यान तो है नहीं क्या भजन करेंगे क्या विचार करेंगे जब इनको पढ़े ही नहीं है सास्त्रों का ग्यान नहीं है तो क्या ये भजन करेंगे ग्यान निरूपन तीसरा जाते निरूपन अच्छा ये हमुख जाती के है हाँ चाहे जितना ये बेस रख ले नीच जाती का तो नीचे जाती का रहेगा न ऐसा महान अपराद ऐसा सोचना, ऐसा बोलना, ऐसा देखना ये महत अपराद है और ये हम लोग ध्यान नहीं देते हैं फिशल जाते हैं एक बार एक जगे महात्माओं की पंगत लगी हुई थी तो उसमें एक महात्मा को पंगत लगवाने वाले में जो स्रिष्ट थे उन्हें एक थपड मारा और निकानने लगे वहां हमको भी शेवा दी गई थी पतल उठाना और पोछा लगाना बाद में तो परुशाई जब होती थी तो उस समय खड़े रहते थे ततकाल गए हमने का आपने क्यों थपड मारा तो उन्हें जाते निरूपन किया कि इस जातिका है तुम नहीं जानते हो और ये साधू की पंगत में बेठा है हमका आचारी परंपरा का तिलक लगाए हुए है और भेश दारण किये हुए है आप आचारी परंपरा की प्रधानता रखते हैं या जाती की प्रधानता रखते हैं उमात्मा अश्रुप प्रवाह करने लगे कि क्या मेरे को भगवान का भजन करने का अधिकार नहीं है क्या मेरे को भगवत प्रशाद पाने का अधिकार नहीं है जब हमें गुरु ने वस्त्र दिया है भेश दिया है तो हम शंतों की सभा में उनी की आग्या से बैटें वैसे हम इस योग की नहीं है पर बैटें उनकी देन्निता देखकर ततकाल उनको हदे से लगाया और उनसे कहा कि दुबारा ऐसी गलती नहो ये क्या मर्यादा है वेश्ट के उपर और उनके चरण पकड़े एक बार इनको छमा करके आप बैट जाएए आप प्रशाद पा लेजिए उस उम्हें भागवति कावेश्ट में बोले उनकी सामर्त नहीं हुए दुबारा उनको वो प्रशाद पाके निकले मन में ठान लेया कि जोला उठा और भागो यहां से नहीं जहां शंत का अपमान हो वहां नहीं ठीकना चाहे तो भूल हो जाती है कि राजशुई अग्य में भगवान ब्रह्मा से लेकर के साविस्वर कोटि के मापुरुष्पदारे थे कि जिसमें स्वयम सर्वेश्वर भगवान स्री कृष्ण बिराजमान थे और उस पवित्रता का क्या वरणन करना जहां साक्षा धर्मराज बिराजमान है वहां पवित्रता का प्रिविश नहीं हो शकता लेकिन यग्य की पूरणता नहीं होई थी यग्य की पूरणता सोपच वालमी की के चरण दोकर रसोई में पवाने से होई थी स्वयम भगवान से कृष्ण चंद जुने ऐसा आदेश किया था जिन्होंने स्वयम गीता जे में का चातुर वर्णम मयास्रष्टा गुन कर्म विभागशा लेकिन यदि वो भगवद अनुरागी है तो चातुर वर्णम मयास्रष्टा का सिध्धानत नहीं लागू होगा भगवान व्यास देव जी कहे रहे है अहो बच्वचतो गरियान यदि जिभ्यागे वर्थते नाम तुभ्यम यदि राधा राधा कृष्ण कृष्ण जिभ्या से निकल लाए वो चांडाल भी है तो उसका चरणा मृतले के पिना जाहिए इसलिए हरी राम ब्यास जी कहते हैं ब्यास मिठाई विप्र की तामे लागए आग ब्रंदावन की स्वपच की जूठन कहिए मांग ब्यास रसिक्ते यी बड़े ब्रजते अनत नजाएं ब्रंदावन की स्वपच लो जूठन मांगे खाएं ये जाति निरूपन संत की प्रतिकरन महत अपराद है और ये जब जाति का भीमान बना हुआ है तो भगवत दाशत्तो का भीमान कैसे आशकता है किसी भी मार्ग में हो आगे चल करके सब ले हो जाता है ये देहा भीमान के अंतरगत आता है देही ही तो जन्मी है जाती में ये श्वरूपा भीमान थोड़ी है ये देहा भीमान ही है इसले वैश्णों के सब के एक ही गोत्र है अच्चित गोत्र अपने सब रश्कों के एक ही गोत्र है हरिवन्श गोत्र अगर हम जाति पक्ष में चले जाएंगे तो भगवत पक्ष से हट जाएंगे तहां जाति कुल नहीं विचार कौन शूत्तम कौन गमार सार भजन हरिवन्ष को और यारस मगन मिटए भवत्रास सुनव रसिक हरिवन्ष विलास स्री हरिवन्षेंगाई कहीं भी प्रगट हुआ हो किसी भी कुल में और वो जब आचारी के शर्णागत हो जाता है आचारी परमपरा से तो अभेद हो जाता है शुने प्रपन जेव है अभद्र शर्व के गए तिन्हें मिले प्रशन होए न जाति भेद मानिये न जाति भेद मानिये उनको देख करके कहना चाहिए सुभाग हमारे अहो भाग आपके दर्शन में आप पधारिये आप विराजिये और जैसे अपने पुझे जनों का श्वागत किया जता है ऐशे मन में भी नहीं आना चाहिए कि ये अमुक जाति का संथ है इसके पैर कैसे छुए इसका चरनामर्त के अगर ऐशा तो आपका भजन बादित हो जाएगा जाते निरूपन यही गलती हो गई थी दंड़का रहने के रिशियों शेश्री माता सबरी के प्रती एक तो इस्तरी जाती और दूसरी भीली नहीं कैसे हम महां ब्रह्मरिश्यों के बीच में बड़े-बड़े कीड़ा पड़ गए थे सरुवर के जल का प्रियूग नहीं कर सकते थे साबशान्त थे और भगवान श्री राम ने माता सबरी को शोगा के दिया ऐसा जो ब्रह्मरिश्यों को भी नहीं मिला इसलिए कभी किसी शंत के जाते निरूपण न करें ये बिल्कुल देखो हम शब प्रभू के अनुश हैं कर्म के अनुशार सरीर में आए कर्म के अनुशार कुल में जन में लेकिन हमको लेके थोड़ी बैठना है हमको तो अपने प्रीतम के पास जाना है हम ये कुल कर्म को लेके जाती धर्म को लेकर के सरीर को लेकर बैठे रहेंगे तो अगले आप जन्मनिश्चित हो जाएगा हमें प्रभू के पास जाना है जेवी ये बात सोचकर आगे बढ़े तो आप केवल प्रभू के होगे खतम केल बस सर्ष्टी चक्र के खेल के लिए है चातुरवडम भगवत मार्ग में जेवी आरूड हुए तो वो सरीर राग हटा भगवत अंश हो जितने ब्रह्माजी पवित्र है उतने तुम्हारा सोरूप पवित्र है जो भगवान शंकर का सोरूप है वही तुम्हारा सोरूप है सोरूप में अंतर नहीं है अंतर है देह में सोरूप तो सब का एक ही है भगवत सोरूप है शाब आत्मस सोरूप है चोथा ब्रतिनी रूपर किशिमात्मा को देखके कहना ये ना हाथ में मला है हमें खास तो भजनानंदी तो लगते नहीं पड़े रहते हैं इदर खाते हैं उदर खाते हैं भंडारा खाते हैं डोलते हैं बिल्कुल नहीं तुम क्या जानो क्या जानो कौन सी के ब्रती है एक भजन के ऐसी भी ब्रती होती जिसमें माला भी ख्षेफ होता है भजन में शायक माला होता है और एक भजन के ऐसी बृत्ती होती है जिसमें माला विक्षेफ होता है अगर कभी उच्छाह पूरवक ले भी लिया जाए तो दस-पांच मिनट से जादा नहीं चलेगा और रख जाएगा स्वाभाविक शाया हुआ है अब वां मनका चलाए तो विक्षेफ पढ़ रहा है गिंती करे तो विक्षेफ पढ़ रहा है चल रहा है अब आप क्या जाने? हम माला देखके तो जान जाते हैं कि जब aguर हो रहा है बैठे है, टहल रहे हैं तो आपको लगा खाली टहल रहे हैं नहीं ऐसा नहीं संतों को जानना बड़ा कठीन होता है बार गुरुजी की सेवा में शुकुमारी श्रन थे जही लाड़ली कुझे में प्रिविश्वे तो महाराजी नहीं का दुर्गंध आ रही ऐसे देखा और का बैष्ण अपरात करके आ रहे हो क्या महाराजी हम सावन लगा कि नहीं नहीं आते तो साहत सरीसे दुर्गंध वह वो दुर्गंध नहीं यह वैष्ण आपरात की दुर्गंध है गुरुदेव नहीं का महाराजी साउधान देते हैं कोई वेश्ण वपरात नहीं नहीं हमें मेशूश हो रही है आप पहले वही खड़े रही है बताई क्या बेश्ण वपरात क्या है भाजान का क्या प्रभाव होता है बहुत सूक्ष में है बहुत सूक्ष महापुरुशों के हिरदेश नहीं पता चलता है ना प्रारम में था तो पंडित बाबा की बानी पढ़ी तो तनमेता एकदम पंडित बाबा में हुई दूसरे दिन सेवा में गए तो उन्हों का कि हमारे चिंतन में कृष्ण बलराम आये तुम्हारे सिवा और किसी का यहां आना नहीं है तो उनका हमारा जी पंडित बाबा का चरितर पढ़ रहे तो एकदम उसमें तनमेता है एकदम है उन्हों हाँ तभी आया चीदिने अब कितना सूक्ष में यह सबके समझ में की बात परिकमा दे रहे थे जगनात बाबा की कुटिया दो पार में द देखा तो आप सराकूर्ण में ध्यानस देख व्रक्षी के नीचे बेटे वहां से क्यों चले आए इतनी जोर के गोपाल मंत्र के वहां परमान हो सिद्ध पुरुष थे ना तो हमें बिक्षेप पढ़ रहा था निज मंत्र में इसलिए हटके चले आए वहीं पड़े हमें क समोसा ले और खाते जा रहे थे फिर लेते जा रहे थे उसने धक्का मार और दपकाग भगा दे तो हमें लगा कि कैसे संथ हैं इस समोसा के लिए बार बार हाथ पहला रहे हैं तो बोले उनको जानते हैं बोले हाँ प्राया वो दिखाई देते हैं बियारी जी की गली में बो पर जाओ माराजी ने पैसा दिया पचास रुपे उस समय जाओ समोसा खरीदो उनको दो उनके चरण पकड़ो उनसे कहो कि आपके प्रती हमारी ऐसी मलिन बुद्धी हो गए थी आप हमें छामा करें फिर शेवा में हाओ कितना शूक्ष महापुरुषों का सुरक्षा कवच कि किसी भी संत के प्रती वैश्णों के प्रती यह तो पड़ा रहता है तो कभी बाला नहीं लिए तो कोई वजन द्यान करता नहीं इस प्रकार से उसकी निंदा करना यह ब्रत्ती निरूपण है पाचवा है शुरूप निरूपण इनके चेहरे में कोई तेज तो है नहीं हमें लगता है कोई महत्मा तो है नहीं बनावटी ही लग रहा है कोई आकरशन तो है नहीं इनके चेहरे में सच्चे सादू नहीं है आई सावेशा नहीं आप क्या जानते हो ये राक से ढखी हुई आग है राख हटे तब पता चलेगा अगर चेहरे से ही मात्मा की पहचान होती तो जडवरत जी को पहचान लेता रहुगन और शाधारण सत्संगी नहीं कपिल वगवान से सत्संग करने जा रहा है कोई शाधारण सत्संगी नहीं महापुरुषों का संग करने वाला है फिर भी नहीं पहचान पाया राक से ढखी हुई आग को जड़भरत जी जैसे महान ब्रमभूत महापुरुष से पालकी उठवा दी जब उनके वचन प्रकाशी थो तो कूत पड़ा पालकी से चरूनों क्या रही इतनी उची स्थिती के मात्मा काप गया किसी भी मात्मा के बाहे रूप को देखकर के नहीं जाना जा सकता कि किश कोटी का मात्मा कितनी उचाहिका है इसलिए इनमें तेज नहीं है इनका चेहरा कोई आकर्शन कारी नहीं ऐसे कोई साधारन लगते हैं कोई सच्चे साधू तो है नहीं ऐसा ऐसा नहीं करना जाए चटवां धातु निरूपन भक्त या भगवद विग्रह की अच्छा ये पथर के ठाकुर जी है सब्तम धातु के है ये का ऐसे बने हुए ठाकुर जी अगर वो मंदिर में विराजमान तो साक्षात प्रभू विराजमान कुटिया में विराजमान तो साक्षात प्रभू विराजमान सी विग्रह में पाशान लोहा तामा या कास्ट की भावना ले आना ये आपके निरंतर भजन में बाधा पहुँचा देगी उन वेगूं को शेहना और इस अपराद से बचना जो गुरू ने नाम दिया है मंत्र दिया है आरादे देव का रूप दिया है उसके सिवा सम्माया है वो अपने को चिंतन नहीं करना क्यों उतने चिंतन ये बहुत कठीन बात है प्रायहा मन मानी भजन करने में ज्यादा अच्छा लगता है और गुरु मंत्र और गुरु स्री मुक्से जो दिया गया उपाशना नाम है पद्धती है उसमें मन मरता है इसलिए उसमें मन नहीं लगना चाहता है हम यह देखते हैं प्रहा कई उपास्टकों से सुना है उनके हरदय की बात जो गुरू प्रदत है उसमें नहीं लगेगा और मन मान नहीं लग जाएगा मन ने सुईकार कर लिया चितम केशों राम नारायन यह रटे हैं हम उन्हीं गुरू से पूछ रहे हैं जोनोंने मंत्र दिया है नाम दिया है यह हम रटे हैं वे बुरी बात तो है नहीं भगवान के नाम जपी है पर बात नहीं बात नहीं बनेगी जहां बात बननी है वहां मंत्र मूलम गुरू वाक्यम जो गुर्दियों ने शब्द दिया है नाम दिया है मंत्र दिया है बल्द होय अनन एक ब्रत गाये वही चाहे जितना मंचंचल हो जो ऐसी निष्ठा वाला होता है देर नहीं लगता सांत होने में पर जिनका है कि छलांग लगाना अच्छा लगता है थोड़ी दिर ये जपा थोड़ी दिर वो जपा भगवाने का तो भजन करना है अभी वो पद्धती को नहीं शम्ज़े अभी रस्मार्ग में बहुत दूरी है अंतरा है सभी कारे करते हुई अपने शौरूप में इस्थित रहना जैसे अपने लोगों का शौरूप है शेहचरी तो जगनेशी लेकर शेयन तक आपकी शमर्दी में रहना चाहिए मैं शेहचरी जी की शेहचरी होई भले अनुभों में नहीं आ रहा आपको शेहचरी वपू का अनुभों नहीं हो रहा पर हम है मान लेना जैसे अपने को अनुभों नहीं था हम कि स्कुल में जन्में बर माता पिता किसी ने तो सिखाया होगा कि तुम पंडित हो ब्रामन हो बैठ गया ना दिमाग में युझे लिखाया गया ब्रामन का ही और बैठ गया पंडित घर के जन्म है ऐसे गुरू ने तुमें नया जन्म दिया है ना इस्त्री हो ना पुरुष हो ना ब्रामन हो ना छत्री हो ना वैश्य हो ना सुद्र हो ना गरेस्त हो ना बिरक तो हो क्या हो स्रीजी की प्रिशक्षी हो तुम स्वैकार करो जैसे माने सिखाया था कि ये तुम्हारे पिता है और पिता ब्राम्मर कुल के है तो तुम भी ब्राम्मर कुल के हुए समझ गए तुम पंडित के संतान हो तो पंडित ही हुए ऐसे ही तुम हमारे प्रिया प्रितम के अंश हो गुरुदिर ने शमझाया तुम प्रिया प्रितम की प्रिशक्षी हो बस ये दिमाग में तुम लाओ पहले इसी से स्वरू जागरत होगा जो उपाशना पंद्धती मिली पहले दिमाग में ले आओ ना इस्त्री हो ना पुरुश हो ना ग्रेश्त हो ना विरक्त हो ना ब्राम्मण हो ना चत्री हो ना वैश्य हो ना शुद्र हो तुम क्या हो तुम प्रियालाल की निचजन हो तुम प्रियालाल की सहचरी हो प्रियालाल की प्रिशकी हो ये सुबह से सयन तक आपके दिमाग में आ जाए जैसे हम रटते नहीं है पर कभी भी पूछ लिया जाए तो हम अपनी बात बता देंगे ये सरीर कहा जनमा है क्या है कभी याद नहीं करना है लेकिन हो आया ना ऐसे ही सहचरी वपू का है हमने दर्शन नहीं कि यह सहचरी शुरूप के पर हमारे गुरुदेयों कहे रहे हैं कि आप सहचरी वपू हो आपका सुरूप सहचरी है तो हम पहले सुलकार करते हैं उटते बैठते चलते फिरते आपके दिमाग में बात बैठ जाए कि मैं सिरी जी की प्रिशकी हूँ युगल सरकार हमारे प्रितम है और पीछे की जो बाते की गई वो हमारे जीवन में ना हो तो भगवान जो कह रहे हैं आशीत मत परहा मेरे परायन होकर बैठ जा अर्थात आप निहाल हो जाओगे भगवद आश्टित भगवद परायन वरतमान में ही आनंदित होता भविस्य की बात नहीं होती वरतमान में जाने मुरी च्छाती उसका हरदय जो शीतलता और आनंद से भर जाता है फिर वो कृत कृत्यता कानुभव करता है इसलिए सत्संग का स्रमन करो फिर मनन करो और उसको जीवन में धारन करो जो कहा गया नहीं करना उसको छोड़िए जो कहा गया स्वईकार कीजिए उसको स्वईकार कीजिए यही बिवेक है असत का त्याग और शत को स्वईकार करना जिस्सत को स्वेकार किया उसे में अनुराक कर लेना यही उपासुना का अंतरिक मर्म